Hi friends, welcome to MahrukhEmbroidery. आज के वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसे फ्लावर के की एक embroidery यानी कि हाथ से बनाने बनाएंगे एक फूल, जिसके लिए मैंने नीडल ली है और साथ में हमने जो इसके लिए थ्रेड यूज़ कर रहे हैं वो है इसका वूल का, जैसे वो वूल वूल का ये गोलों में भी मिलता है और खुला भी मिल जाता है ये वाला थ्रेड। नीडल नीडल को देखें, मैं एक्सपर्ट होने के साथ साथ आपको इस तरह से भी सिखाऊंगी कि आप नए होंगे भी तो भी आप बनाना बहुत आसान से सीख लेंगे। थ्रेड को मैंने इसके दो स्ट्रिप्स में लिया है, यानी कि डबल धागा डाला है हमने सुई के अंदर, और एक तो इतना बारीक जितना आपने इसको बारीक करना चाहते हैं आप उसको बारीक करेंगे। यहाँ से अभी हम नया वाला थ्रेड स्टार्ट करेंगे जिसको हम घूम भी कहते हैं, यानी कि ये आप नीचे से बना, कपड़े के नीचे से भी बनाएंगे ना तो भी ये प्यारा लगेगा, आप इसको ऊपर से बनाएंगे तो भी ये अच्छा लगता है। इसको मैं नीचे से ऊपर की तरफ लेकर जा रही हूँ थ्रेड, ये देखें सुई नीचे जा रही है, थ्रेड के थ्रेड को भी निकाला। अब हम इसको दूसरी तरफ से निकालेंगे, इतना ही जितना एक सीविंग का स्टिच होता है ना, सिलाई मशीन का स्टिच, उतना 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 स्टिच लेंगे तो ये बहुत ही नफीस बनेगा। आप बड़ा स्टिच लेना चाहेंगे वो भी अच्छा लगेगा। तो सुई को हम बार बार उसी तरह से करते जाएंगे, लेकिन इसकी खूबसूरती ऐसे होगी जैसे आप देख रहे हैं कि ये जो फ्लावर है उसकी शेप के हिसाब से ये बनता जाएगा। बिल्कुल आपने किनारे से ही सुई डालनी और निकालनी है दोनों साइड से। इस तरह से आप इसको बहुत ज़्यादा नफीस और नीट बना सकते हैं। जूं जूं ये खुला होता जाएगा, ऊपर की तरफ जा रहा है, इसके डिज़ाइन में भी इनफरादी तौर पर आपको नज़र आएगा कि ये कितना अच्छा और प्यारा लग रहा है। देखें बन बनते बनते आप, लेकिन ये हम करें क्रॉस स्टिच, क्रॉस स्टिच में करते जाएंगे ना, ऊपर आगे आते जाएंगे तो फ्लावर की शेप का ही वो भी फ्लावर की तरह का ही बनता जाएगा। थोड़ी देर में आपको फील होगा कि ये तो बहुत प्यारा फ्लावर बन गया है। देखें इसको ऐसे नीचे से ऊपर एक थ्रेड छोड़ना है, एक स्टिच की तरह का। जहाँ ये अब हम सेंटर में आ गए हैं तो यहाँ से हम स्टिच को छोटा करेंगे और ऊपर वाली साइड जो कि खुली है जिसमें से ये नीडल गुजर के जा रही है, ये इस दर से हम स्टिच को थोड़ा बड़ा करेंगे। अब फिर छोटा सा स्टिच लेंगे क्योंकि यहाँ से हम इसको सर्कल में कर रहे हैं, हमारी गुंजाइश इतनी नहीं कि हम इस यहाँ पे भी इसका जो स्टिच है ना वो बड़ा ले सकें। इसी तरह देखें ये स्टिच छोटा छोटा करते वो हमारा ये कंप्लीट हो गया। जितनी ये लाइन तक हम जाएंगे तब तक हम इसको क्रॉस स्टिच में लेकर चलते जाएंगे।
ये देखिए इसका भी यहाँ से भी छोटा सा स्टिच लेंगे, ये इधर से थोड़ा सा बड़ा स्टिच लेंगे, एक छोड़ेंगे और एक ऊपर आएगा, इस तरह से ये खुद ही क्रॉस बन जाएगा। ये ऐसे ऊपर किया नीडल को, अब यहाँ से ये एक थ्रेड छोड़ेंगे, एक स्टिच ये छोड़ेंगे इतनी जगह पे, और देखें आगे से सुई निकली है ऐसे, फिर इधर से भी इसी तरह से हम करके ये फ्लावर के जितने भी, इस फ्लावर के जितने भी ये पेटल हैं 1 2 3 4 5 6, ये 6 पेटल हम इसको रेडी करेंगे। चूँकि टाइम बहुत लग जाएगा इस फ्लावर को पूरा वीडियो में दिखाने के लिए, तो इसलिए मैं आपको इसकी हर पार्ट, एक एक पार्ट जो है वो वाले वीडियो में उन, उन, उनकी ही वीडियो को शूट करूँगी। ये अब यहाँ पे ये ख़त्म हो गया। फिर अब ये रनिंग स्टिच है। रनिंग स्टिच सिर्फ इतना बड़ा स्टिच हम लेते हैं तो खूबसूरत होता है, जितना कि हम जो कपड़े सिलाई करके स्टिच बनता है कितना छोटा नेट होता है वो उतना उतना उसका साइज़ रखेंगे। ये देखिए जैसे हमने स्टार्ट किया वैसे अब इसको पूरा कर रहे हैं इस फ्लावर के इस पैटर्न को। इसी तरह ये कंप्लीट होता जा रहा है। थ्रेड का कलर और थ्रेड की क्वालिटी वो आप अपनी चॉइस पे भी ले सकते हैं, कंट्रास्ट भी कर सकते हैं, अपने कपड़े के हिसाब से भी कर सकते हैं। ये यहाँ पे ये हो गया फिनिश, इसका एक पेटल तो हो गया फिनिश। अब इसकी यहाँ पे अब मैंने क्या किया है, इसका कलर चेंज कर लिया है क्योंकि हम एक, एक ही इसमें नहीं बना रहे। ये है हमारा बन रहा है चेन स्टिच। चेन स्टिच के इस तरह के भी इसकी बहुत सारी जो है ना टाइप्स हैं चेन स्टिच की, लेकिन इस वक्त जो मैं बना रही हूँ ये देखें बहुत इजी है। आप इसको सिंगल थ्रेड से भी कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आप इसको ज़्यादा नीट नहीं बना सकते तो सिंगल थ्रेड, थ्रेड से बनाएं तो भी ये बहुत खूबसूरत बनेगा। लेकिन मैं डबल कर रही हूँ कुछ एक साइड से, अगर ताकि आपको सही तरह से नज़र आए। एक साइड से आपको लगे ना कि वो थ्रेड नहीं कर रहा, टाइट हो गया और एक लूज़ हो गया, तो जो लूज़ हो जाता है ना उसको थोड़ा टाइट कर देते हैं एक को खींच के, तो दोनों बराबर हो जाते हैं। अगर आपको फिर भी दो थ्रेड इस्तेमाल करने मुश्किल लग रहे होते हैं तो आप इसको थोड़ा सा गम के साथ गीला भी कर सकते हैं, तो इस तरह से भी ये आपके कंट्रोल में रहेगा। ये देखिए इस तरह से खोल के भी आप इस तरह से लगा सकते हैं। ये देखिए ऐसे। आई होप कि आपको ठीक तरह से समझ आई है। ये बन रही है फ्लावर के दरमियान में हुक्स, जो कि थोड़ा इसको खूबसूरत भी करेंगी। इधर आप कोई भी और भी कोई भी जो है ना स्टिच यूज़ कर सकते हैं।
चूँकि ये चैनल ही आपके लिए embroidery के लिए, तो हम इसमें सब थ्रेड्स, थ्रेड्स और सब, ये देखिए यहाँ पे इसे थोड़ा टाइट होने से तंग किया है, इसका जो फ्लावर है वो थोड़ा सा थ्रेड जो नीट नहीं कर रहा तो फ्लावर खूबसूरत नहीं लगेगा। यहाँ पे हम कोई भी स्टिच यूज़ कर सकते थे तो भी वो उसमें भी प्यारा लगना था। ये देखिए आप अपनी मर्ज़ी से थ्रेड जो है ना वो चेंज कर सकते हैं। ये देखिए ये हो गया हमारा येलो कलर में हुक का भी एक सा इसका कंप्लीट पार्ट। इसी तरह से ये हमारे हम सारे फ्लावर्स के बना, बना लेंगे, सारे पेटल्स और सारी हुक्स। लास्ट तक वीडियो देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा कि बहुत प्यारा खूबसूरत फ्लावर बना है। इसको हम यहाँ पे डबल करेंगे, डबल चेन स्टिच को ये सिंगल स्टिच लिया, ऐसे इसके अंदर से गुजार के फिर इसको ऐसे करते हैं। ये देखिए ये कितना कितना प्यारा सा ऐसे लग रहा है ना कि बीट का भी बीट का बीट बना है। ये हम बना रहे हैं अब तीसरा स्टिच, और तीसरा स्टिच यहाँ पे है button hole stitch. Button hole stitch बोलने हैं और बिल्कुल यहाँ पे ये बनने का भी सर्कल में है तो ये बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे ये बटन स्टिच ही है, बटन होल बन गया है। एक थ्रेड को अपने हाथ में रखा, जैसे मैंने देखा अपने फिंगर के नीचे इसको अटैच रखा हुआ है, नीचे इसको प्रेशर में, और देखिए ये दरमियान से उस एक, एक हर साइज़ आपने स्टिच का एक साइज़ लेना है, छोटा बड़ा लेंगे तो वो कम्प्लीटली आपको अच्छा नहीं नीट नहीं बनेगा। देखिए ये भी पूरा सेंटर में हम इसके लिए एक बीट बनाएंगे। ये देखिए एक दो, और ये नीचे सुई के अंदर बिल्कुल सेंटर में जिधर से थ्रेड निकाला है उसी के साथ जो थ्रेड है उसको हाथ में पकड़ के थोड़ा सा टाइट करें और सुई को नीचे से खींचें तो ये आपका बीड स्टिच बन जाएगा। और ये दरमियान में आपको ऐसे लग रहा है जैसे हमने इसके अंदर बीड लगाया है। देखें जब ये फ्लावर मुकम्मल कंप्लीट हो गया तो कितना खूबसूरत हो गया। इसको दुपट्टे पे, बेडशीट पे, सरहाने पे, पिलो पे, आप जिधर भी आप शर्ट्स पे जिधर भी आप चाहते हैं बनाना, ये लगाएंगे, बनाएंगे और वहीं पे भी ये उतना ही खूबसूरत लगेगा।